सभी बच्चों को नमस्कार है, स्वागत है आप सभी का Learn and Fun पे, जहां पे टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। और आज थोड़ा सा मेरा गला जो है वो ख़राब है। आ, मम्मी ने कहा था कि आइसक्रीम मत खा, दो दो खा गया मैं। बच्चों माँ की बात हमेशा माननी चाहिए और माँ हमेशा सही कहती है। माँ कभी गलत, कुछ कुछ बातों में माँ आ, हो सकती है गलत, वैसे कभी भी नहीं होती हाँ, नादान हो सकती है लेकिन गलत कभी नहीं हो सकती है। तो बच्चों आ, गला थोड़ा ख़राब है, थोड़ा सा संभाल लेना। लेकिन बच्चों गला बिल्कुल ख़राब होगा, लेकिन हमारा मन, हमारी नीयत और कुछ ख़राब नहीं है बच्चों। ज़्यादा हो रहा है आशु, क्या कर रहा है यार तो सुनो यार बच्चों, मेरा कहने का मतलब ये, आज हम लोग मिल रहे हैं some basic concepts of chemistry के लेक्चर नंबर थ्री के लिए। आज बच्चों जो टॉपिक हम लोग पढ़ने जा रहे हैं ये आपके जीवन भर काम आएगा। वो दिन याद करो बच्चों जब आपको एबीसीडी पढ़ाई गई थी। कैसे याद करोगे, वो दिन तो बहुत पुराना है, लेकिन फिर भी अगर आपको याद आ जाए तो वो दिन याद करो जब आपको एबीसीडी पढ़ाई गई थी। आपको ऐसा लग रहा होगा यार एबीसीडी क्यों पढ़ा रहे हैं, क्या काम है एबीसीडी का, और फिर आपको जीवन में हर जगह एबीसीडी काम आ रही है। आज जो आप ये पढ़ पा रहे हो बच्चों वो एबीसीडी की वजह से। ऐसे ही केमिस्ट्री में आज के बाद हम जो टॉपिक पढ़ रहे हैं वो टॉपिक आपको जीवन में हर जगह काम आएगा। ये पूरा चैप्टर केमिस्ट्री की एबीसीडी ही तो है बच्चों। आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं how to calculate concentration of a solution. Last lecture में हम लोगों ने मोल कंसेप्ट और मोल कंसेप्ट के साथ साथ स्टोशियोमेट्री के बारे में बात की थी, which is very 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 important. आज हम लोग उसी के लगभग लगभग आसपास घूम के बात करने वाले हैं कंसंट्रेशन की। वैसे तो स्टोशियोमेट्री के बाद लिमिटिंग रिएजेंट वाला कंसेप्ट पढ़ना रहता है, लेकिन आ, मुझे ऐसा लग रहा था कि कंसंट्रेशन वाला टॉपिक मैं थोड़ा जल्दी कराऊं, क्योंकि मैं कमेंट पढ़ रहा था, बच्चे कहते हैं हमारे एग्जाम है, हमारे एग्जाम है, और यहाँ से सवाल ज़रूर आता है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आ, पहले ये करा दें, आपका भला ही होगा इसमें। ऑल दो वैसे स्टोशियोमेट्री के बाद लिमिटिंग रिएजेंट का टॉपिक जो है वो फ्लो में रहता है, बट कोई दिक्कत नहीं होगी, इससे आपकी मोल कंसेप्ट की पढ़ाई और स्ट्रांग हो जाएगी और हम लिमिटिंग रिएजेंट थोड़ा और बेहतर भी समझ पाएंगे। तो बात घूम फिर के एक ही है। क्या आज हम बात करने वाले हैं? सबसे पहली बात तो हम हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, हम लोग पढ़ रहे हैं कंसंट्रेशन कैसे निकालते हैं। लेकिन कंसंट्रेशन निकालनी किसकी है? कंसंट्रेशन निकालनी है बच्चों हमें सॉल्यूशन की। सॉल्यूशन I hope आपको पता हो दो चीजों से मिलके बनता है, एक बनता है वो सॉल्यूट से मिलके और एक बनता है वो सॉल्वेंट से मिलके। एक बनता है सॉल्यूट से मिलके और एक बनता है सॉल्वेंट से मिलके। अब अगर सॉल्यूट और सॉल्वेंट की बात करें तो बहुत सारी कहानियां हैं। सॉल्यूट वो होता है जो लेस अमाउंट में होता है, अक्सर ऐसा होता है जो लेस अमाउंट में होता है, और सॉल्वेंट वो होता है जो ज़्यादा अमाउंट में होता है, जो ज़्यादा अमाउंट में होता है। कई किताबें ऐसा भी कह देती हैं कि जो लेस अमाउंट में हो वो सॉल्यूट, जो ज़्यादा अमाउंट में वो सॉल्वेंट। लेकिन कई किताबें ऐसा भी कह देती हैं कि जो घुलता है वो सॉल्यूट और जिसमें घुलता है वो सॉल्वेंट। बात कहीं ना कहीं घूम फिर के वही आ जाती है।
लेकिन एक सॉल्यूशन के दो हिस्से होते हैं, एक होता है सॉल्यूट और एक होता है सॉल्वेंट। हमें बेसिकली सॉल्यूट की कंसंट्रेशन बच्चों निकालनी है इन अ सॉल्यूशन। अब कंसंट्रेशन निकालने के शायद आपको याद हो नाइन्थ क्लास में एक तरीका हम लोग पढ़ चुके हैं विच इज Mass Percentage और साथ ही साथ Volume Percentage भी। तो वो दो तरीके तो हमारे पास आएंगे ही, लेकिन हमारे पास और भी तरीके आएंगे बच्चों, और भी तरीके हमारे पास क्या निकालने के, कंसंट्रेशन निकालने के। लेकिन फिलहाल पहला हमारे पास आ रहा है Mass Percentage. क्या होता है Mass Percentage? तो Mass Percentage का फॉर्मूला होता है मास ऑफ सॉल्यूट अपॉन में, याद करेंगे ninth class, mass of solution into में हंड्रेड। मास ऑफ सॉल्यूट अपॉन में मास ऑफ सॉल्यूशन इनटू में क्या कर देंगे, हंड्रेड कर देंगे। अब हम ये क्यों कर रहे हैं? तो आंसर है कंसंट्रेशन हमारे जीवन का बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है। जैसे कभी आपने सुना हो कि यार हवा में 78% नाइट्रोजन है, यार सैनिटाइजर में 75% अल्कोहल होनी चाहिए, यार इसके अंदर इतना परसेंट है, इसके अंदर इतना परसेंट है, वो सारे कंसंट्रेशन है। कंसंट्रेशन से हम उस चीज़ के बारे में पता कर पाते हैं कि वो चीज़ में सॉल्यूट कितना है इन अ गिवन सॉल्वेंट या सॉल्यूशन। अब जैसे आपको मैं बोलूं कि यार मेरे पास जो एच सी एल है वो 75% और तेरे पास जो एच सी एल है वो 60% है, तो साफ पता चल जाएगा कि 60% वाले के मुकाबले 75% वाला बच्चों स्ट्रांग होगा। तो इससे हमें कहीं ना कहीं स्ट्रेंथ रिलेटेड चीजों के बारे में पता चलता है। तो Mass Percentage का फॉर्मूला है मास ऑफ सॉल्यूट अपॉन में मास ऑफ सॉल्यूशन इंटू में 100। अब अगर आपके पास मास ऑफ सॉल्यूट है लेकिन नीचे आपके पास मास ऑफ सॉल्यूशन नहीं है, तो आपको पता है आप कैसे कर सकते हो। आप मास ऑफ सॉल्यूट के अंदर सॉल्वेंट का जो मास है उसे आप ऐड कर सकते हो। सॉल्यूट के अंदर सॉल्वेंट का मास जो है बच्चों वो आप ऐड कर सकते हो, इससे भी आपको Mass Percentage मिल जाएगा। बात तो एक ही आपको पता है, क्योंकि जो सॉल्यूशन होता है वो सॉल्यूट और सॉल्वेंट से मिलके ही तो बनता है। जो सॉल्यूशन होता है वो सॉल्यूट और सॉल्वेंट से मिलके ही बनता है। इसके ऊपर भी क्वेश्चन करेंगे, समझ जाओगे, बट ध्यान रखिएगा mass percentage is the ratio actually of solute and solution into में हंड्रेड। तो इसलिए आपको ये पता होना चाहिए कि this is a unit less quantity. Mass percentage एक यूनिट लेस क्वांटिटी, यानी इसकी कोई यूनिट नहीं है। दिस इज यूनिटलेस, कोई यूनिट नहीं। ऑब्वियस बात है कैसे होगी, ऊपर भी मास नीचे भी मास, मास से मास कैंसिल हो जाएगा बच्चों। ओके, इसके बाद इसी का भाई या कह लो बहन आ रही है Volume Percentage. अब Volume Percentage क्या होता है, तो वॉल्यूम परसेंटेज बिल्कुल सेम हो गया बच्चों। वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट, ऊपर सॉल्यूट की वॉल्यूम आ जाएगी, नीचे आ जाएगा हमारे पास वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, नीचे आ जाएगा हमारे पास वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन और इनटू में आ जाएगा हंड्रेड। वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट ऊपर, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन नीचे, इनटू में आ जाएगा बच्चों हमारे पास हंड्रेड। अब वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन के बजाय, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट के बजाय तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट ही लिख सकते हैं, लेकिन अगर हमारे पास नीचे सॉल्यूशन है तो volume of solute plus solvent लिखेंगे। अब यहां पे मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट बात करना चाहूंगा जो आप में से बहुत सारे बच्चों को पता भी हो सकती है कि अगर मैं एक बहुत कम अमाउंट ऑफ कोई सॉलिड, कोई सॉलिड लेता हूँ, शुगर लेता हूँ, सॉल्ट लेता हूँ और उसको वाटर में डिजॉल्व करता हूँ तो वॉल्यूम में एज सच कोई चेंज नहीं आता। अगर मेरे पास हंड्रेड एम एल वाटर है और मैं उसके अंदर दो चम्मच चीनी को डालता हूँ तो वाटर लेवल इंक्रीज हो जाएगा, डालता हूँ तो वाटर लेवल इंक्रीज हो जाएगा। लेकिन अगर मैं उसको वापस से घोल दूं तो वाटर लेवल वापस से हंड्रेड पहुंच जाएगा, बिकॉज जो सॉल्यूट होता है सॉलिड, वो वाटर की खाली जगहों के अंदर एंटर कर जाता है, जिसकी वजह से वॉल्यूम में there is not that much change, volume में कोई बदलाव आता नहीं है। तो इसीलिए ध्यान रखिएगा, नोट का पॉइंट मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। तो अब ये आपको समझना होगा केस देख के कि in some cases where solute is added in less amount, जैसे कि मान लो पांच gram salt in hundred M L water में अगर आपने डिसॉल्व कर दिया तो बहुत कम अमाउंट आपने डिसॉल्व किया है। पांच ग्राम सॉल्ट अगर आपने डिसॉल्व कर दिया है hundred gram of hundred M L of water में, तो उस केस में आप कह सकते हो कि कंसंट्रेशन वॉल्यूम जो है वो बहुत बराबर होगी। देन आप ऐसा कह सकते हो कि वॉल्यूम ऑफ जो सॉल्यूशन है, पूरे सॉल्यूशन की volume approximately, not exactly but approximately लगभग बराबर होगी वॉल्यूम ऑफ सॉल्वेंट के। तो अगर आपको ऐसे बोल रखा है कि एक लीटर पानी में हमने दो चम्मच नमक के घोल दिए, तो नीचे जो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन है वो एक लीटर ही आएगी, जो कि वॉल्यूम ऑफ वाटर है, बिकॉज ज्यादा कोई बदलाव उसमें बच्चों आता नहीं है। डन है? तो बस आपको ये बात ध्यान रखनी है। अब अगेन ये भी शायद बोलने वाली बात है नहीं कि दिस इज अ अगेन बच्चों क्या यूनिटलेस क्वांटिटी, ये एक यूनिटलेस क्वांटिटी है, this is a unitless quantity, ये एक यूनिटलेस क्वांटिटी है। ओके बच्चों, डन है बच्चों, कोई सवाल ही नहीं होना चाहिए। अभी क्वेश्चन करेंगे यार, पहले समझ लेते हैं। फिर आता है बच्चों Parts Per Million. अब Parts Per Million को हम पहली बात तो शॉर्ट में पीपीएम बोलते हैं। अब Parts Per Million क्या होता है, देखो यार, जैसे पीछे हमने कंसंट्रेशन निकाल रहे हैं Volume Percentage और Mass Percentage में। अब Volume Percentage और Mass Percentage में हम उसको 100 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, यानी कि 100 में कितना परसेंट। परसेंट को अगर आप तोड़ोगे, परसेंट को अगर आप तोड़ोगे तो पर तो आपको पता ही है, प्लस आपको सेंट मिलेगा। सेंट का मतलब होता है 100, तो एक 100 में कितना, 100 में आप कितने हो, इसको हम परसेंट बोलते हैं। तो बिल्कुल ऐसे Parts Per Million अगर मुझे निकालना होगा तो वो हो जाएगा एक मिल, एक मिलियन में कितना होगा। अब दोनों के फॉर्मूले बिल्कुल सेम है, बस हम परसेंटेज में 100 से मल्टीप्लाई करते हैं, लेकिन पीपीएम में हम 10 के पावर 6 से यानी कि एक मिलियन से मल्टीप्लाई कर देंगे। I hope आपको पता हो बच्चों एक मिलियन का मतलब क्या होता है। एक मिलियन मतलब टेन, दस लाख, मतलब कि 10 की पावर अपना 6 जीरो आएंगे, है ना बच्चों। तो एक मिलियन का मतलब 10 की पावर 6। बच्चों एक चैनल है science and fun, 3 million से ज़्यादा सब्सक्राइबर है उसके, तो आप ऐसे बीच बीच में एडवर्टीजमेंट करना बहुत ज़रूरी, ऐसे मजाक कर रहा हूँ यार, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। वैसे ऐसा भी हो सकता है ना कि बहुत सारे बच्चे यहाँ पे ऐसे हों जिनको पता ही ना हो कि मैं, मेरा एक्चुअल सबसे पहला चैनल तो साइंस एंड फन ही था, उसके बाद हमने Learn and Fun खोलना शुरू किया और बच्चों को पढ़ाना शुरू किया। साइंस एंड फन पे मैं ऑफलाइन कोर्सेज डालता हूँ ना। बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं, मुझे पता ही नहीं है इस बारे में, कि जिनको वो वाला चैनल पता ही नहीं होगा। हो सकता है ना ऐसा होगा ही होगा ही होगा। अब जैसे बहुत सारे बच्चे यहाँ पे वीडियो देख रहे होंगे, शायद उनको कहे अरे साइंस एंड फन में कोई चैनल है, अरे ये तो हम तो Learn and Fun से सर को, हो सकता है ऐसा हो, है ना। चलो तो इसलिए प्रमोशन करना <laughs> अरे नहीं नहीं ऐसा नहीं है यार, मैं कभी भी नहीं बोलता जाके वीडियो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो, क्योंकि मुझे लगता है कि अगर आपका कंटेंट अच्छा है तो बच्चे खुद ही कर लेते हैं। अच्छे तो समझदार बच्चे हैं ही कि यार टीचर वीचर मेहनत वहनत कर रहे हैं उनकी। हम्म, चलो वैसे मैंने तो कैसे इनडायरेक्टली बोल दिया ना, ऐसे कहते हैं ऐसे इंसान को ना गिल्टी में डाल देता है बंदा, या मैं नहीं कह रहा सब्सक्राइब करो, और बंदा कहता है यार सर नहीं कह रहे तो कर देते हैं ऐसा। मैं गंदा आदमी नहीं यार, ऐसे मैंने मजाक में बोला यार, तुम समझो बात को। अच्छा मैं कह रहा था अगर कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा कम हो, जैसे कि हम मान लो पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड, वीडीसाइड्स, ये दवाइयाँ, इनमें या हमारे पानी के अंदर जो मिनरल्स होते हैं, लेड्स होते हैं, इन सब की जो कंसंट्रेशन होती है ना वो बहुत ज़्यादा क्या होती है बच्चों, कम होती है। मतलब कि बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन ये कम में लिए जाते हैं। अब अगर हम इनकी परसेंटेज निकालेंगे तो क्या होगा, परसेंटेज निकालने पे बहुत कम आंसर आता है, बहुत छोटा आंसर आता है। जैसे zero point zero point zero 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 one percent आ गया मान लो किसी का, तो वो अगेन वो गलत नहीं है, लेकिन इतना छोटा आंसर आता है कि देखने में अच्छा नहीं लगता। अब जैसे कि यार मैं बोलूं कि आ, आ, मैं मम्मी को बोलूं कि मैं एक घंटे में आया, मैं ऐसे भी तो बोल सकता हूं कि मैं one upon twenty four days में आया, बात एक ही है। मैं ऐसे भी तो बोल सकता हूं कि मैं one upon twenty four into में थ्री सिक्सटी फाइव ईयर्स में आया, बात एक ही है। ये सारी, ये सारे एक घंटे को ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं, लेकिन ऐसे लिखना बदतमीजी सी नहीं लग रही आपको, ऐसे लिखना बदतमीजी सी नहीं लग रही, सीधा एक घंटे बोलो ना। तो ऐसे जब कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा कम होती है तो हम क्या करते हैं, हम कंसंट्रेशन को Mass Percentage में निकालने के बजाय या Volume Percentage में निकालने के बजाय हम उसको पीपीएम में निकाल लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम सौ से मल्टीप्लाई करने के बजाय एक मिलियन से मल्टीप्लाई करते हैं, एक मिलियन में कितना। तो अगर आप मान लो पीपीएम निकाल रहे हो सॉल्यूट का, अगर आप पीपीएम निकाल रहे हो सॉल्यूट का, तो ऊपर क्या आ जाएगा, मास ऑफ सॉल्यूट, नीचे क्या आ जाएगा, मास ऑफ सॉल्यूशन, और इनटू में मेरे बच्चों आ जाएगा टेन की पावर सिक्स। बस क्या फर्क आया, सौ की बजाय टेन की पावर सिक्स से मल्टीप्लाई कर देना। तो अगर इस हिसाब से बात करें तो मास ऑफ सॉल्यूट अपॉन में मास ऑफ सॉल्यूशन इंटू में टेन के पावर सिक्स को अगर मैं चाहूं तो हंड्रेड इंटू में टेन के पावर फोर भी लिख सकता हूं। ऑब्वियसली बात एक ही है यार, ऊपर वाला फॉर्मूला तो ऊपर वाला है ही, ये तो हमारे पास पीपीएम का फॉर्मूला है ही, लेकिन अब हम क्या करना चाह रहे हैं, पीपीएम को कन्वर्ट करना चाह रहे हैं इनटू परसेंटेज, Mass Percentage. तो ऐसा कैसे कर सकते हैं, टेन के पास सिक्स को हंड्रेड इंटू में टेन के पावर फोर लिख सकते हैं। अब अगर मैं इसको हंड्रेड इंटू में टेन के पावर फोर लिख सकता हूँ तो ये क्या बन जाएगा पूरा का पूरा, अरे मास ऑफ सॉल्यूट अपॉन में मास ऑफ सॉल्यूशन इंटू में हंड्रेड क्या है, ये हमारे पास Mass Percentage. तो मैं इसे ऐसे लिख सकता हूं कि ये मेरे पास बन गया Mass Percentage इंटू में टेन के पावर फोर, ये मेरे पास बन गया Mass Percentage इंटू में टेन के पावर फोर। तो ऐसे भी हम सीधा कन्वर्ट कर सकते हैं। ncert में एक आध क्वेश्चन है, आपको Mass Percentage दे रखा है, सीधा पीपीएम निकाल सकते हैं, या पीपीएम दे रखा है, सीधा हम लोग Mass Percentage निकाल सकते हैं। चलो ये भी एक फॉर्मूला है, लेकिन दोबारा बोलूंगा पीपीएम और Mass Percentage दोनों सेम ही बातें हैं, बस एक को हम सौ में निकालते हैं और एक को हम एक मिलियन में निकालते हैं, और कोई फर्क नहीं है बच्चों। ठीक है जी। अगेन बार बार लिखना जरूरी है, दिस इज यूनिट लेस। ये क्वांटिटी भी क्या है बच्चों, यूनिट लेस है, इसकी भी कोई यूनिट नहीं है, क्योंकि अगेन ऊपर भी मास ऑफ सॉल्यूट, नीचे मास ऑफ सॉल्यूशन, मास से मास की यूनिट कैंसिल हो जाएगी। डन है बच्चों, ओके बच्चों। अब इसके बाद अच्छा, अभी हम सारे फॉर्मूले इकट्ठे कर रहे हैं, हमने तीन कंसंट्रेशन निकालने के फॉर्मूले पढ़ लिए हैं। पहला फॉर्मूला क्या पढ़ लिया, ऑब्वियस सी बात है, सही कह रहे हो आप, Mass Percentage, दूसरा Volume Percentage, और तीसरा क्या पढ़ लिया हमने, पीपीएम। अब हमारे पास तीन और फॉर्मूले बचते हैं, एक है हमारे पास Molarity, एक है हमारे पास Molality और एक है हमारे पास मोल फ्रैक्शन। ये तीन तरीके अगर हम पढ़ लें तो हमारे पास सारे फॉर्मूले इकट्ठे हो जाएंगे। फिर उसके बाद बच्चों हम लोग चलेंगे इनके कुछ न्यूमेरिकल्स पे, लेकिन पहले आता है Molarity. अब ये Molarity क्या है, Molarity का मतलब क्या होता है? अभी तक हम लोग निकाल रहे थे चीज, सेम चीजों का रेशो, लेकिन Molarity का मतलब पता है क्या होता है भाई? Molarity का मतलब होता है कि आपके कितने मोल्स ऑफ सॉल्यूट हैं in a given volume of solution. आपके पास एक वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन है और गिवन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन में कितने मोल्स ऑफ आपके पास सॉल्यूट हैं, यानी कि number of moles of solute. यही कारण है कि मोल कंसेप्ट कराने के बाद ही हम इस पे आ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे मोल्स निकालना आपको आना चाहिए। एंड I hope आप सब सेकंड लेक्चर देख चुके हैं, क्योंकि उसमें हमने प्रॉपर तरीके से मोल कंसेप्ट की पढ़ाई कराई है। Molarity, और मैंने आपको कहा था कि मोल कंसेप्ट की पढ़ाई कभी खत्म ही नहीं होती है। ऐसा नहीं हमने उसके ऊपर तीन क्वेश्चन कराए, चार क्वेश्चन कराए तो हो गया, ये पढ़ाई कभी खत्म ही नहीं होती है, इसके तो क्वेश्चन खत्म ही नहीं होते। अब जैसे यहाँ पे भी इस्तेमाल है, फिर इसका दोबारा से इस्तेमाल है लिमिटिंग रीजन में, फिर इसका इस्तेमाल है एम्पेरिकल फॉर्मूला में, तो हर जगह पे इसका इस्तेमाल है। ठीक है जी। तो Molarity का फॉर्मूला होता है number of moles of solute upon में वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन मेरे बच्चों इन लीटर्स। ये बात ध्यान रखना। सबसे पहली बात तो एक लीटर में कितने मोल्स बैठे होते हैं इसको हम लोग बोलते हैं Molarity, और इसका फॉर्मूला क्या बन गया, number of moles of solute, यानी कितने मोल्स हैं सॉल्यूट के अपॉन में वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, वो भी लीटर में। तो एक लीटर में कितने मोल्स ऑफ सॉल्यूट हैं इसको हम लोग बोलते हैं Molarity. और यहाँ पे बहुत ध्यान से सुनना है कि हमें यहाँ पे जो वॉल्यूम लेनी है वो लीटर में लेनी है। ऐसा क्यों? अक्सर हमें ऐसा लगता है कि जो वॉल्यूम होती है उसकी एसआई यूनिट तो आप सबको पता ही है कि मीटर क्यूब ही होती है, उसमें लगना क्या, SI unit of molarity is metre cube, okay yes. लेकिन हमें यहाँ पे एसआई यूनिट में नहीं डालना, हमें यहाँ पे जो वॉल्यूम है वो लीटर में डालनी है। केमिस्ट्री का एक नियम आ गया है। अच्छा, अब Molarity की अगर हम लोग एसआई यूनिट की बात करें तो ऊपर यूनिट आ गई हमारे पास मोल्स और नीचे यूनिट आ गई हमारे पास लीटर। अगेन ये एसआई यूनिट तो नहीं कह सकते क्योंकि ये एसआई है ही नहीं, हम यहाँ वॉल्यूम को एसआई में डाल नहीं रहे, तो एसआई कहना तो गलत होगा। हम यहाँ पे यूनिट की बात कर लेते हैं बस। तो मोल्स और नीचे आ गया लीटर, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, मोल पर लीटर। तो इसकी एक यूनिट तो मोल पर लीटर ही होती है। लेकिन Molarity की केमिस्ट्री ने एक और यूनिट भी बना रखी है बच्चों, एक और यूनिट भी बना रखी है बच्चों, okay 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 sorry, एक और यूनिट बना रखी है और बच्चों वो यूनिट बना रखी है इन्होंने मोलर, जिसको कैपिटल एम से भी दिखाते हैं, मोलर। तो अगर मुझे Molarity को लिखना हो तो मैं कैसे भी लिख सकता हूँ, वन मोलर ऐसे भी लिख सकता हूँ या वन मोल पर लीटर भी लिख सकता हूँ। तो बताओ मुझे क्या ये कहना सही होगा कि अगर मेरी कंसंट्रेशन एक मोलर है तो इसका मतलब है एक मोल सॉल्यूट बैठा हुआ है वन लीटर ऑफ सॉल्यूशन में, है ना, वन लीटर ऑफ सॉल्यूशन में। अगर मेरी कंसंट्रेशन फाइव मोलर आ गई तो इसका मतलब है फाइव मोल्स बैठे हुए हैं एक लीटर सॉल्यूशन में, वो आप समझेंगे। तो इस तरीके से हम लोग निकाल सकते हैं बच्चों Molarity, ठीक है जी। अभी इसके क्वेश्चन करेंगे ये और क्लियर होगा, लेकिन Molarity काफी अलग है अभी तक के तीनों कंसंट्रेशन से, क्योंकि वो सब सेम चीजों का रेशियो था। लेकिन Molarity क्या है बच्चों, Molarity है नंबर ऑफ मोल्स अपॉन में वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, वो भी इन लीटर्स, ठीक है जी। अब इसी का भाई या कह लो बहन आता है हमारे पास Molality. दोनों में बच्चों सेम साउंड करता है, आपकी जीभ लपलपा गई तो आप Molarity और Molality में कोई डिफरेंस नहीं क्रिएट कर पाओगे। इसलिए बच्चों Molarity और Molality को सेंटर फ्रेश खा के नहीं पढ़ना है। कितना गंदा जोक मारा मैंने। I hope आप सेंटर फ्रेश के बारे में जानते हो, उसकी एडवर्टीजमेंट देखते हो, सेंटर फ्रेश को देखते ही हमारी जीभ लपलपा जाती है बच्चों। तो Molarity और Molality आप नहीं पढ़ पाओगे अगर आपके सामने सेंटर फ्रेश है, क्योंकि इसको बोलने में वैसे ही हमारी जीभ जो है, <laughs> यार मेरे जोक्स का जो लेवल है वो गिरता ही जा रहा है यार, गंदे गंदे जोक मारने लग गया हूँ आजकल। हम्म इसी बात पे पानी पी लेते हैं थोड़ा सा पहले। अच्छा एक क्वेश्चन है मेरा, ये पानी पीने लायक ही है ना? मुझे लग तो नहीं रहा। नहीं नहीं मुझे नहीं लग रहा है पानी पीने लायक है। कैसे कैसे पानी रख देते हो यहाँ तुम लोग? एक्चुअली ये तो मैं इसी कमरे में अपने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट भी करता हूँ, तो यहाँ पे कोई भी चीज़ पर ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं। एक बच्चा मुझे कहता है कि सर हमारे स्टूडियोज़ का आप एक बारी बताओ कि आप कहाँ रिकॉर्ड करते हो, हमें भी तो फील आए। ऐसा करेंगे, एक दिन स्टोरी वोरी डालेंगे, एक दिन कोई शॉर्ट डालेंगे जहाँ पे एक्चुअली मैं तीन स्टूडियोज़ में रिकॉर्ड करता हूँ। अभी फ़िलहाल मैं जो जहाँ रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये मेरा घर ही है। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हो तो ये मेरी घर वाले स्टूडियो पे पहली रिकॉर्डिंग है आज। हमारा हमने अभी अभी एक स्टूडियो घर पे बनवाया है, ये वहाँ की पहली रिकॉर्डिंग है। और पहली रिकॉर्डिंग बच्चों हम आपकी इलेवेंथ क्लास की केमिस्ट्री की कर रहे हैं। और एक स्टूडियो हमारी अकेडमी में लगा हुआ है जहाँ से हम ऑफलाइन और ऑनलाइन साथ जाते हैं। और एक मैं कभी कभार गुड़गांव में भी शूट कर लेता हूँ।
डाउटनट का ऑफिस है, हमारे कोर्स वहाँ चलते हैं, तो कभी कभार मैं वहाँ जाके भी शूट करता हूँ। तो फिलहाल तीन जगहों पे हम लोग अलग अलग जगह पे शूट करते हैं, लेकिन यहाँ पे हम ये मेरा मेरा एक कमरा है हमारे यहाँ घर में, जहाँ पे मैं अपना सारे एक्सपेरिमेंट वगैरह का सामान रखता हूँ या करता हूँ। तो यहाँ पे हमने एक स्टूडियो बनवा लिया, ऐसे ही मैंने कहा थोड़ा शेयर कर लें आपसे बातें, चलिए थोड़ा ऐसे दोस्ती बढ़ती है, है ना। तो आओ भाई, Molarity क्या है? अब Molarity तो हम समझ गए, Molarity तो हम समझ गए, Molarity क्या है? नंबर ऑफ मोल्स अपॉन में वॉल्यूम। लेकिन अगर Molarity की बात करें तो ये थोड़ा सा सेम साउंड करता है और थोड़ा बहुत है भी सेम, कुछ बदलाव हैं। क्या बदलाव है आओ देखें। Molarity जो है ये होता है बच्चों number of moles of solute, तो ऊपर वाला हिस्सा तो सेम ही हो गया, ये भी कैलकुलेट करता है कितने नंबर ऑफ मोल्स हैं और ये भी कैलकुलेट करता है कितने नंबर ऑफ मोल्स हैं। अपॉन में बस यहां पे आ जाएगा मास ऑफ सॉल्वेंट, अपॉन में नीचे बस आ जाएगा मास ऑफ सॉल्वेंट, वो भी केजी में। तो दो बदलाव हो गए, एक तो वॉल्यूम के बजाय मास हो गया, एक तो वॉल्यूम के बजाय मास हो गया, और एक सॉल्यूशन के बजाय सॉल्वेंट हो गया। मास, वॉल्यूम, सॉल्वेंट, सॉल्यूशन। और वहां पे हमारे को वॉल्यूम लीटर में लेनी थी, यहाँ पे सॉल्वेंट का मास केजी में लेना है, ये बात ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे क्यों ध्यान रखिएगा, क्योंकि जब आप नंबर ऑफ मोल्स निकाल रहे होगे तो सॉल्यूट का मास आप किस में लोगे, जल्दी बताओ। तो सॉल्यूट का मास आप लोगे ग्राम में, ये तो नहीं भूलोगे, मोल कंसेप्ट में पढ़ाया था यार कि जब आप नंबर ऑफ मोल्स निकालोगे तो वॉल्यूम जो आप लोगे कहाँ पे, number sorry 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 mass जो लोगे आप नंबर ऑफ मोल्स निकालने के लिए वो ग्राम में लोगे सॉल्यूट का, लेकिन सॉल्वेंट का मास केजी में लेना है, इसलिए बार बार इस बात पे फोकस किया जा रहा है बच्चों। अब यहां से अगर हम एसआई, यहां तो एसआई की बात करेंगे बिकॉज हम यहाँ पे केजी को एसआई डाल रहे हैं, तो नंबर ऑफ मोल्स की यूनिट क्या होती है हमारे पास, मोल, और मास की होती है केजी। तो एक तो आगे बच्चों मोल पर केजी, लेकिन बच्चों इसकी एक और यूनिट भी बना दी है केमिस्ट्री ने, और वो है मोलल। बच्चों वो है मोलल, छोटे एम से शो करते हैं। बच्चा रोता है, बच्चा कहता है कि सर छोटे एम से तो मीटर भी शो करता है। पागल हो गया क्या यार, क्या कर रहा है बच्चे। वो कंसंट्रेशन की बात थोड़ी होती है, वो अलग बात है, ये अलग बात है। मोलल शो करते हैं छोटे एम से, molal molar, molal molar, molal molar. ऐसा लगता है कोई टंग ट्विस्टर चल रहा है ना बच्चों, लेकिन नहीं है, ये अलग है। ये है हमारे पास क्या, मोलर, और वो क्या है, मोलल। अब बताओ एक मोलल कब आएगा, जब एक मोल बैठा होगा एक किलो सॉल्वेंट में। जब एक मोलल बैठा होगा, मतलब एक मोल बैठा होगा एक किलो में, यानी अगर मेरे पास एक किलो सॉल्वेंट है और उसमें एक मोल सॉल्यूट का बैठा हुआ है तो कंसंट्रेशन हो जाएगी वन मोलल। ओके ओके है बच्चों, चलिए अब अगला जो कि लास्ट हमारे पास कंसंट्रेशन निकालने का तरीका है मोल फ्रैक्शन, उसके बाद हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे, लेकिन उस पर पहुंचने से पहले एक सवाल, सवाल है बच्चों एक करोड़ रुपए का, सवाल है बच्चों एक करोड़ रुपए का सवाल है, which is better, which is better, molarity और Molality? कौन बेहतर है, क्या Molarity बेहतर है या Molality बेहतर है? कौन बेहतर है, क्या Molarity बेहतर है या Molality बेहतर है? जल्दी से बताइए बच्चों, क्या बेहतर है, Molarity बेहतर है या Molality बेहतर है? दिमाग लगाइए, कमेंट सेक्शन पे आंसर दीजिए, मैं चेक करूंगा। वीडियो हो गई है लगभग लगभग 25 मिनट और 30 सेकंड के आसपास की, तो इस टाइम स्पैन पे जाके मैं चेक करूंगा आप में से कितनों ने आंसर दिए। मुझे नाम याद रह जाते हैं अच्छे बच्चों के, मैं नाम नहीं भूलता कभी। और, और इससे मैं देखो भैया, मैंने आपको अपनी बातें बताई ना, हमारा रिश्ता स्ट्रांग हो, ऐसी और बातें बताऊंगा बेटा, क्या मैंने ब्रेकफास्ट में क्या खाया, लंच में क्या खाया, डिनर में क्या खाया, ऐसे आप भी बताना। स्नैपचैट पे ऐड करेंगे एक दूसरे को, स्नैप पे भेजेंगे बेटा, स्ट्रीक बनाएंगे, ऐसे आग लगाएंगे। लेकिन उससे पहले आप मुझे बताइए कि कौन बेहतर है, क्योंकि पढ़ाई से रिश्ता शुरू करेंगे। जल्दी बताओ कौन बेहतर है, Molarity बेहतर है या Molality बेहतर है? जल्दी। ओ नित खैर मंगा सो, कमेंट सेक्शन, ओके ठीक है, रीजन के साथ बताना है, नहीं रीजन नहीं बताओगे तो चलेगा, क्योंकि इतना लंबा कैसे टाइप करोगे आप। किसी को मैसेज करना हो तो फिर भी टाइप कर लो, लेकिन पढ़ाई की बात इतनी लंबी टाइप नहीं होती है। किसी को मैसेज करना हो तो आप पूरा पैराग्राफ बना के भेज दो। अबे किसी को मतलब यार, किसी को भी यार, तुम कहाँ यार, तुम कहाँ चले जाते हो, आओ बच्चों मेरे इधर आ जाओ। चलिए अब बात करते हैं कौन ज्यादा बेहतर है। तो बेहतर है Molality is better as it is temperature independent. ये टेम्परेचर इंडिपेंडेंट है। कैसे? मैंने शॉर्ट में लिखा है बहुत बार, पूरा आंसर ये है कि Molarity में इसमें नीचे वॉल्यूम आती है और टेम्परेचर चेंज होने पे आप सबको पता है लिक्विड्स की वॉल्यूम बदल जाती है। अगर टेम्प, जैसे इस कमरे में अभी फिलहाल एसी चल रहा है तो यहाँ का टेम्परेचर मेरे हिसाब से 20 से लेकर 22 डिग्री सेल्सियस होगा। अब अगर मैं इसी रूम से बाहर जाऊंगा जो कि नहीं चल रहा है तो वहां का जस्ट टेम्परेचर 30 डिग्री सेल्सियस के आसपास हो सकता है, 35 भी हो। अब अगर यहाँ का है 20, वहां का है 35, सीधा 15 डिग्री सेल्सियस का फर्क है। मान लो मैं इस लैब में कोई रिएक्शन करता हूँ जहां पे मैंने कोई वॉल्यूम ले रखी है और मैं इस कमरे के बाहर चल रहा हूँ, तो वॉल्यूम में बदलाव आएगा बिकॉज गर्म होने पे लिक्विड्स एक्सपैंड होते हैं। अब अगर वॉल्यूम में बदलाव आएगा तो कंसंट्रेशन बदल जाएगी, तो इस कमरे में जो मैं कंसंट्रेशन नाप के गया था उस कमरे तक जाते जाते वो बदल जाएगी। प्लस आप सोचो हम लैब में कितनी सारी चीज़ों को गर्म करते हैं, टेस्ट ट्यूब को गर्म करते हैं बर्नर पर रख के, तो वहाँ गर्म कर रहे हैं तो एक्चुअली कंसंट्रेशन में बदलाव आ रहे हैं, चेंज आ रहे हैं, जिसको हम नोटिस नहीं कर पाएंगे। तो दैट इज वाई जो हमारे पास ये तरीका है कंसंट्रेशन निकालने का, वो अच्छा तो है लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम हो जाएगी, और प्रॉब्लम ये है कि आप जो कंसंट्रेशन निकाल रहे हो बच्चों वो सही नहीं आएगी या टेम्परेचर बदलने पे बार बार बदलेगी। लेकिन वहीं पे अगर हम बात करें Molarity की तो उसमें ऊपर नंबर ऑफ मोल्स आ रहे हैं, नीचे मास आ रहा है, और ये दोनों ही चीजें टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं करती हैं, तो टेम्परेचर जितना मर्जी चेंज करो लो चेंज नहीं होगी, इसलिए बेहतर है। बट कमाल की बात सुनोगे, कमाल की बात यह है कि ज़्यादा फिर भी हम Molarity इस्तेमाल करते हैं क्योंकि उसको निकालना आसान है, वो आप खुद ही सीख जाओगे, because वॉल्यूम निकालना कन्वीनियंट होता है एज कंपेयर टू मास। अब आप कहोगे सर आप ये क्या कह रहे हो, ये आप तब समझोगे जब आप लैब में जाओगे। वॉल्यूम निकालना इतना आसान होता है कि बस बीकर में डाला और नाप लिया। मास को निकालना, खासकर अगर आपके स्कूल में फिजिकल बैलेंस है, ओ my god it is very difficult. हाँ, कई स्कूलों में आजकल डिजिटल बैलेंस आ गया है तो वो थोड़ा सा आसान हो गया, बट स्टिल वॉल्यूम निकालना is much easier than mass निकालना। तो आसान जो है, अगर कोई मुझसे पूछे तो आंसर है Molarity यानी र, लेकिन ज्यादा एक्यूरेट और बेहतर कौन है, Molality, क्योंकि वो टेम्परेचर डिपेंडेंट नहीं है। ओके बच्चों, ठीक है बच्चों, आखिरी आता है हमारे पास मोल फ्रैक्शन, और मोल फ्रैक्शन के बाद हमारे पास कंसंट्रेशन निकालने के तरीके खत्म हो जाएंगे, फिर हम कुछ न्यूमेरिकल करेंगे। मोल फ्रैक्शन भी बहुत आसान है। मान लेते हैं एक कंटेनर में ए और बी दो लोग हैं, उसमें से मान लो बी हमारे पास सॉल्यूट है और ए हमारे पास सॉल्वेंट है, ठीक है जी, ऐसा मान लेते हैं। तो एन ए जो हो गए वो हो गए मोल्स ऑफ सॉल्वेंट, क्योंकि मैंने ए सॉल्वेंट को माना है, और एन बी जो हो गया वो हो गया मोल्स ऑफ सॉल्यूट, क्योंकि मैंने सॉल्यूट माना है बी को। ओके, अब यार देखो फ्रैक्शन क्या होता है, बहुत सिंपल है, मैथ्स है। फ्रैक्शन का मतलब आपका अपॉन में टोटल। किसी का भी अगर मैं फ्रैक्शन निकालना हो तो तरीका क्या होता है, आपका अपॉन में टोटल। तो अगर मुझे निकालना है मोल फ्रैक्शन ऑफ ए, पहली बात तो मोल फ्रैक्शन को हम, सच्चाई तो ये है कि काय से शो करते हैं, लेकिन ये आजकल धीरे धीरे एक्स ही बन गया है, तो आप एक्स से ही शो कर लो, although it is chi, but ठीक है, we can also use x, बात एक ही अभी फिलहाल। तो मोल फ्रैक्शन ऑफ, अगर मुझे ए निकालना हो, अगर मुझे ए का मोल फ्रैक्शन निकालना हो तो मैं उसको एक्स ए बोल दूंगा। तो क्या फॉर्मूला होगा, मान लो एक कमरे में पांच लड़कियां हैं और चार लड़के हैं। अब अगर मैं बोलूं कि मोल फ्रैक्शन मोल फ्रैक्शन कह रहा हूं, लड़कों का फ्रैक्शन निकालो तो कैसे निकालोगे, फोर अपॉन में टोटल विच इज नाइन. तो किसी का भी फ्रैक्शन निकालने के लिए उसका अपॉन में टोटल ही तो करते आए हैं बच्चों, उसका अपॉन में टोटल ही तो करते आए हैं, ऐसे ही तो करते हैं। तो यहां पे भी ऐसे ही करना है कि अगर एन ए ए के मोल्स हैं, एन बी बी के मोल्स हैं, तो हम क्या करेंगे, हम निकालेंगे number of moles of A upon में नीचे निकाल, नीचे रख देंगे टोटल मोल्स।
यह आ जाएगा ए का मोल फ्रैक्शन। ऐसे अगर आपको मोल फ्रैक्शन ऑफ बी निकालना है, जिसको हम एक्स बी से शो करेंगे, यह आ जाएगा हमारे पास एन बी अपॉन में आ जाएगा N A plus N B. अब शायद आप मैथ्स के अकॉर्डिंग ये जानते हो कि एक कंप्लीट के फ्रैक्शंस का सम हमेशा वन होता है, है ना। जैसे आगे मैंने बोला था कि नंबर ऑफ बॉयज कितने हैं four by nine, number of girls कितने हैं फाइव बाय नाइन, तो ऐड करोगे तो वन आंसर आएगा ना। हमेशा फ्रैक्शंस का सम वन होता है। इसीलिए आप एक बात ध्यान रखिएगा जो कि आपको बहुत हेल्प करेगा न्यूमेरिकल्स में, वो ये है कि अगर मैं मोल फ्रैक्शन ए का और मोल फ्रैक्शन बी का ऐड कर दूंगा तो मुझे वन मिलेगा। इससे फायदा क्या होगा कि अगर मैं किसी क्वेश्चन में ए का मोल फ्रैक्शन निकाल चुका हूं तो ऑटोमेटिकली बी का मैं वन माइनस करके निकाल सकता हूं। ओके, तो ये हमारे पास छह कंसंट्रेशन निकालने के तरीके आए। मेरी सलाह रहेगी वीडियो को आप यहीं पे रोक दो और पिछले सारे रिवाइज कर लो। अभी क्वेश्चन करने से पहले देखो, मैं क्वेश्चन तो कराऊंगा ही आज, दो ही कराऊं, तीन ही कराऊं, चार ही कराऊं, लेकिन बात वो नहीं है। बात ये अगर आपको अभी ये फॉर्मूले नहीं याद हुए हैं, जो कि शायद नहीं हुए होंगे अगर आप पहली बार देख रहे हो, तो अभी आप इस वीडियो को रोक दो, यहीं पे पीछे जाओ और सारे फॉर्मूले आप पहले एक बार पेज पे लिख के कहीं पे उन्हें याद कर लो, फिर आगे के वीडियो देखो, है ना जी। चलो आओ कुछ क्वेश्चंस लेते हैं, बहुत इजी इजी से सवाल लेते हैं। A solution is prepared by adding 2 gram of substance A to 18 gram of water. तो इसका मतलब हमारे पास सॉल्यूट, मेरी आदत है कि मैं सॉल्यूट और सॉल्वेंट पहले लिखता हूँ, कई बार ये आदत बहुत काम आती है। तो सॉल्यूट हमारे पास ए है और सॉल्वेंट हमारे पास वाटर है। हमें Mass Percentage निकालना है सॉल्यूट का, तो इस हिसाब से मास ऑफ सॉल्यूट, सॉल्यूट का हमारे पास मास दो ग्राम है, आप चेक कर सकते हैं, और मास ऑफ सॉल्वेंट यानी कि वाटर हमारे पास 18 ग्राम है। ncert का सवाल है ये। तो मास ऑफ सॉल्यूशन कितना हो गया, दोनों को ऐड करेंगे दो प्लस अट्ठारह विच इज बीस ग्राम। खत्म हो गया क्वेश्चन। अब हमें निकालना है Mass Percentage. Mass Percentage का फॉर्मूला होता है मास ऑफ सॉल्यूट अपॉन में मास ऑफ सॉल्यूशन इनटू में हंड्रेड। मास ऑफ सॉल्यूट अपॉन में मास ऑफ सॉल्यूशन इनटू में हंड्रेड आ गया। अब यहां से अगर मैं Mass Percentage निकालना चाहूं, फॉर्मूला हमेशा लिखें बच्चों, कुछ गलत भी हो गया फॉर्मूला का आधा एक नंबर मिल जाएगा आपको। मास ऑफ सॉल्यूट कितना आपके पास दो, मास ऑफ सॉल्यूशन कितना है बीस, इंटू में हंड्रेड, इससे ये गया, इससे ये गया, आंसर आ गया दस प्रतिशत।
आंसर आ गया टेन परसेंट। ओके बच्चों, डन है बच्चों, प्यारा सवाल है बच्चों। अगला सवाल, अगला सवाल आ रहा है हमारे पास अगेन ncert का। क्वेश्चन क्या है, एक बार ही रीड मार लेंगे। Calculate the molarity of NaOH in solution prepared by dissolving its 4 gram in enough water. तो सबसे पहली बात तो हमारे पास NaOH हमारे लिए सॉल्यूट हो जाता है और वाटर हमारे लिए सॉल्वेंट हो जाता है, वाटर हमारे लिए सॉल्वेंट हो जाता है। अब अगेन हमें क्या क्या गिवन है, मास ऑफ सॉल्यूट यानी कि NaOH का मास हमें गिवन है 4 ग्राम, और हमारे पास टोटल सॉल्यूशन की volume, volume of solution, solution की वॉल्यूम हमें 250 ml दे रखी है। प्लानिंग कर लेते हैं, प्लानिंग करने से बहुत सारी चीजें हल हो जाती हैं बच्चों। प्लानिंग कर लेते हैं, प्लानिंग से मतलब हमें निकालना क्या है, हमें निकाल, आज ये फिर चेयर उल्टी लगी हुई है, चेयर की रिफ्लेक्शन दिख रही होगी आपको, माय बैड बच्चों, ये चेयर यहाँ पे क्यों लगा रखी है, ये चेयर यहाँ नहीं लगी होनी चाहिए, इस चेयर को यहाँ से हटाएं। सॉरी बच्चों आवाज़ आई होगी, लेकिन इस चेयर को यहाँ से हटाना होगा। अब रिफ्लेक्शन नहीं आ रही है ना, पहले यहाँ पे कुछ आ रही थी, ये चेयर यहाँ से बाहर निकालनी पड़ेगी। कोई बात नहीं बच्चों, या इस पर काला कपड़ा लगा देंगे। साइंस ब्लैक पीपीटी पे पढ़ाने के ये नुकसान होते हैं ना, कुछ भी रिफ्लेक्शन दिखती है, अभी थोड़ी बहुत दिख रही होगी वैसे, पर ब्लैक का मजा ब्लैक में ही है, व्हाइट में पढ़ाने का मजा नहीं आता मुझे। प्लस हमारा जो पता है क्या होता है, एक नुकसान भी होता है, व्हाइट में जब कोई पढ़ाता है ना, टीचर को बड़ी प्रॉब्लम होती है क्योंकि व्हाइट बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्ट करता है और वो आंख में बहुत दर्द होता है टीचर के। आई होप बच्चों आप समझें। चलो यहाँ पे अब हमारा प्लान क्या है, प्लान ये है कि हमें निकालना है Molarity. तो Molarity का फॉर्मूला क्या होता है, number of moles of solute, हमें सॉल्यूट के मोल्स निकालने और नीचे आ जाएगा हमारे पास वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। अब देखा जाए तो हमारे पास अभी फिलहाल वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन तो है, लेकिन वो लीटर में नहीं है, तो सबसे पहले तो इसको लीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं हजार से डिवाइड करके। अब क्या बचा, अगर हमारे पास number of moles of solute आ जाए यानी कि NaOH के मोल्स आ जाए तो मजा ही आ जाएगा। तो आओ भाई मोल्स ऑफ NaOH यानी कि सॉल्यूट निकाल लें। फॉर्मूला होता है मास अपॉन में मोलर मास। बच्चों मास हमें दे रखा है 4 ग्राम, है ना, और मोलर मास हमारे पास NaOH का, Na का 23, O का 16, H का 1 ऐड कर दिया 40 आ गया बच्चों, 40। तो आंसर कितना आ गया, ये आ गया हमारे पास 0.1 मोल, 0.1 मोल, है ना, बस खत्म। अब मोल्स आ गए 0.1 और वॉल्यूम बच्चों हमारे पास कितने हैं 0.25। तो ये हमारे पास आ गया, कितना आ गया 0.1। ओ माय गॉड क्या कर रहा हूं मैं ये। हम्म तो बच्चों ये हमारे पास आ जाएगा ऊपर 100 क्या बच्चों वाली तरीके से कैलकुलेशन करता हूं मैं। और नीचे आ जाएगा टेन, है ना, ऐसे तो आएगा, तो टेन अपॉन में ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। टेन अपॉन में twenty five is two by five, two by five is zero point four molar. एक बार देख लेना यार कैलकुलेशन वैलकुलेशन। ओके डन है बच्चों, चलो ठीक है। दो सवाल और हैं, एक ये है ncert का है, होमवर्क दे देते हैं बिकॉज ये वाला सवाल और ये वाला सवाल लगभग लगभग सेम से है। होमवर्क देते हैं, ncert का है, करना है खुद से। और ये वाला सवाल मैं करवा देता हूं, आ जाओ। सवाल क्या है, what is the concentration of sugar in moles per litre. आपको शुगर की कंसंट्रेशन मोल्स पर लीटर में निकालनी है, भूलना नहीं है। मोल्स पर लीटर का मतलब वो आपको कह रहे हैं कि आपको Molarity निकालनी है। इनडायरेक्टली वो कह रहे हैं कि Molarity निकाल दो। किस में डिसॉल्व किया, वाटर में। तो अगेन हमारे लिए जो सॉल्यूट हो गया बच्चों, सॉल्यूट कौन हो गया, केन शुगर, शुगर केन, गन्ने से बनने वाली चीनी, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह। और बच्चों हमारे पास वाटर हमारा सॉल्वेंट है, सॉल्वेंट हमारा बच्चों वाटर है, खत्म हो गया। अब मास ऑफ सॉल्यूट, चीनी कितनी घोली आपने, जल्दी जल्दी बता दो, चीनी घोली आपने 20 ग्राम, है ना। और वॉल्यूम, ये भी तो सेम सवाल ही हो गया वैसे। वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन आपको दे रखा है बच्चों 2 लीटर। अगेन अगर प्लानिंग करें तो Molarity का फॉर्मूला होता है number of moles of solute, जो कि फिलहाल हमारे पास नहीं है, और नीचे आ जाएगा हमारे पास वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, नीचे हमारे पास आ जाएगा वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। तो ऊपर तो नंबर ऑफ मोल्स अभी डाल देंगे, वॉल्यूम हमारे पास 2 लीटर दे रखी है, तो बचा क्या, सबसे पहले हम लोग निकाल लें number of moles of solute, यानी कि जो हमारे पास केन शुगर है। तो number of moles of solute आ गया, मास अपॉन में मोलर मास। अब मास कितना है इसका, मास है 20 ग्राम, मोलर मास कितना है, जहां तक मुझे लगता है इसका मोलर मास 342, चेक कर लेंगे एक बार यार, कंफर्म कर लेते हैं। 12 इंटू में 12, ये तो 144 आ गया, फिर हाइड्रोजन का 22, फिर ऑक्सीजन का 16, 16 इंटू में 11, तो ये आ गया 16, ये आ गया 16, 176, 176 ऐड कर दो तो ये आ गया हमारे पास 2, है ना।
ओ माय गॉड, ठीक है 342 ही आना चाहिए वैसे तो। ये आ गया हमारे पास सात और आठ और नौ और नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह और चौदह। हाँ भाई 342 ही आ गया, ठीक है जी। हाँ क्योंकि मुझे याद याद सा तो आ रहा था वैसे, पर मैंने कहा कंफर्म ही कर लो भाई, कहीं बाद में मजाक उड़ाओ तुम लोग। 342 आ गया भाई, तो यहाँ से हमारे पास आ जाता है 342। तो इसको सॉल्व करेंगे, इतने मोल्स आ जाएंगे, मान लो एक्स आ गए तो सॉल्व कर लेना, और यहाँ पे वैल्यू पुट करनी है, इतना मोलर या फिर इतना मोल पर लीटर, जैसे भी लिख दो, बात एक ही है, कंसंट्रेशन आ जाएगी। अल्टीमेटली कहने का मतलब है कि मुश्किल क्वेश्चन भी हैं इस पे, लेकिन पहले आसान पे पकड़ बना लो, फिर मुश्किल पे भी आ जाएंगे। तो ये वाला सवाल आपके लिए होमवर्क है, ncert का सवाल है। बाकी हम लोगों ने आज छह तरीके पढ़े हैं कंसंट्रेशन निकालने के बच्चों, और छह तरीकों में पहला हमने पढ़ा Mass Percentage, फिर पढ़ा Volume Percentage, फिर पढ़ा PPM, molarity, molality and mole fraction. Okay, NCERT में इसके ऊपर और सवाल है, ट्राई मार सकते हो आप लोग। डन है, मिलते हैं फिर अगली क्लास में एम्पेरिकल फॉर्मूला, मॉलिक्यूलर फार्मूला और लिमिटिंग रिएजेंट के साथ। फिर इस चैप्टर में एक आध टॉपिक बचेगा, चैप्टर निपट जाएगा। ओके बच्चों, thank you so much, tata, bye bye, take care.